दोस्तों, एक कहावत मैंने बचपन में सुनी थी, मक्खी खोजे घाव, दुश्मन खोजे दाव। आज ऐसा ही लगता है, नजर आ रहा है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के जरिए, क्योंकि जहां पर पहले से ही माहौल खराब है, जहां पर पहले से ही विवादित बयानों की वजह से मारपीट हो चुकी है, स्थिति खराब हो चुकी है, उस जगह पर और जाकर विवाद बढ़ाने का जो काम किया है, उस काम को देखते हुए बेंगलुरु पुलिस, जी हाँ बेंगलुरु पुलिस जो है BJP के सांसद तेजस्वी सूर्या को हिरासत में लेकर चले गए। दरअसल दोस्तों, बैंगलोर के अंदर जो है दो गुटों में मारपीट हो गई है। आरोप लग रहा है एक गुट की तरफ से कि वो हनुमान चालीसा सुन रहे थे और मुस्लिम समुदाय के कुछ युवक आए और उन्हें पीटना शुरू कर दिया, क्योंकि अजान हो रहा था, इस वजह से ये मारपीट जो है वो शुरू हुई। देखते ही देखते माहौल खराब हो गया और फिर क्या था, ये मामला इतना तेजी से फैला कि लोगों के जरिए इसको अलग सा एंगल देने की कोशिश की जा रही है। वही धर्म का जो आड़ लाकर लोग कोशिश करते हैं धर्म के नाम पर राजनीति कर ले, और खासकर भारतीय जनता पार्टी, यहाँ पर उसकी सरकार भी नहीं है, तो ये अच्छा मौका है, अच्छा मौका ही होगा ना। तो इस मौका को भुनाने के लिए BJP के सांसद पहुंच गए। एक तो पहले से ही यहाँ पर नारेबाजी चल रही थी, प्रदर्शन किया जा रहा था, लेकिन यहाँ हुआ क्या, तेजस्वी सूर्या की एंट्री हुई। वही सूर्या जो अक्सर विवादित बयानों के लिए जाने जाते हैं, इन सूर्या जी को जैसे ही एंट्री हुई, फिर क्या था, पुलिस ने इन्हें धर दबोचा और धर दबोच कर सीधे हिरासत में ले लिया है। मिलर टाइम्स की तरफ से खबर आई है, बैंगलोर पुलिस ने सांप्रदायिक नफरत और दंगा भड़काने के आरोप में BJP सांसद तेजस्वी सूर्या को हिरासत में ले लिया है। कई लोग तो ये तक लिख रहे हैं दोस्तों कि ये कर्नाटका है भैया, कर्नाटका में अगर आप इस तरीके की कोशिश करेंगे आ, कि आ, आप बच जाएंगे, सांप्रदायिक दंगा वंगा भड़काने के लिए आप आएंगे और पुलिस आपको छोड़ देगी, तो ऐसा नहीं होने वाला है। तो इस वजह से यहाँ पर पुलिस ने तेजस्वी सूर्या को पकड़कर, जी हाँ जबरदस्ती पकड़कर पुलिस वैन में ले जाते हुए नजर आ रही हैं, जिसको लेकर तमाम प्रतिक्रिया सामने आ रही है कि ये जो है तत्पर पुलिस बेंगलोर की किस तरीके से काम कर रही है। आगे देखिए और एक यूजर है, वो लिखते हैं कि बेंगलोर पुलिस ने सांप्रदायिक नफरत और दंगे भड़काने के आरोप में BJP सांसद तेजस्वी सूर्या को हिरासत में ले लिया है। तेजस्वी सूर्या पहुंचे थे खूब अपना दिखाने के लिए, हर तरफ सोशल मीडिया पर ऐसे ही कुछ ट्वीट किया जा रहा है। एक और ट्वीट है सदफ आफरीन का, वो भी मैं आपको दिखा दूं दोस्तों। वो कह रही हैं कि ब्रेकिंग न्यूज, बैंगलोर पुलिस ने सांप्रदायिक नफरत और दंगा भड़काने के आरोप में तेजस्वी सूर्या को हिरासत में ले लिया। कर्नाटक में माहौल खराब करने के बारे में कोई सोच भी नहीं सकता। मतलब बताया जा रहा है, इन पर आरोप लग रहा है कि ये माहौल खराब करने के लिए पहुंचे थे, लोगों को उकसाने के लिए पहुंचे थे, भड़काने के लिए पहुंचे थे, लेकिन पुलिस जो है इन्हें उठा कर ले गई। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।